सुप्रभात सभी विद्यार्थियों को RCI education hub Bansur में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। अपन नरेश मेहता की एक कविता पढ़ रही थी किरण धेनुएं, उसकी अंतिम पंक्तियां रह गई थी, उन्हीं अंतिम पंक्तियों के ऊपर बात करते हैं। तो किरण धेनुएं कविता में कवि ने प्रकृति की सुंदरता का वर्णन किया है, यानी प्रातःकालीन समय में सूर्य की किरणें किस रूप में नजर आती हैं उसके ऊपर हम चर्चा कर रहे थे। आगे की पंक्तियां पढ़ते हैं। मकई के धानों में सरिताओं में सोम दूरा है, यानी मक्के और चावल, धान, कपास, मक्के और कपास के खेतों में <coughs> चारों ओर अमृत नजर आ रहा है। वह अहीर मतवाला और सूर्य रूपी जो ग्वाला है वो मस्त अपने मधुर धुन में गीत गाता हुआ लौट जाता है। इस तरह से प्रातःकालीन सूर्य की किरणों को गायों के समान बताकर यहाँ पर कवि ने प्राकृतिक सुंदरता को मनुष्य की हृदय से जोड़ने का प्रयास किया है। दूसरी कविता है विडम्बना कविता। इसमें भी कवि ने कहीं ना कहीं प्रतीकात्मक शब्दों का उपयोग करके पाठक के मन को प्रभावित करने का प्रयास किया है। तो जैसे मैंने इस कविता का मूल प्रतिपाद्य बताया था कि ये जो कविता है, ये कविता एक तिलस्मी पक्षी का सहारा लेकर कवि ने, ठीक है, मनुष्य को जो यथार्थ युग में रहता है उस यथार्थ युग में रहते हुए वैज्ञानिक दृष्टिकोण का सहारा लेकर, ठीक है, और सत्य के रहस्य को जानने का प्रयास करना चाहिए। ठीक है, असामंजस्यता की स्थिति में जो निष्कर्ष निकाला जाता है वो मनुष्य के हित में नहीं होता है। ये एक अनोखी समस्या है, इसलिए ये मानव हित के लिए नहीं होता है। ठीक है, तो उसी विडंबना के ऊपर अपन अब चर्चा करेंगे, अर्थात इसकी क्या करेंगे। तो देखिए भाई, सत्य की शोध में, शोध का मतलब खोज, सत्य की खोज में मैंने उस दिन अपने संपाति को सूर्य की ओर वह जाने किन आकाशों से टूट कर लौट आया। कवि कहता है कि सत्य के रहस्य को जानने के लिए मैंने संपाति जो पक्षी है, तिलस्मी पक्षी, संपाति किसको बोलते हैं, तिलस्मी पक्षी। तो कवि यहाँ पर अपनी भावनाओं को प्रकट करते हुए कहता है कि मनुष्य अपने यथार्थ युग में रहते हुए वैज्ञानिकता का सहारा लेकर सत्य के रहस्य को मनुष्य जानने का प्रयास किस तरह से करता है, लेकिन वहाँ पर असमंजस्यता की स्थिति में वो भावना, वो विचार मनुष्य के हित के लिए नहीं होते हैं। उसी के ऊपर चर्चा करते हैं, उसी की हम व्याख्या करेंगे। सत्य की शोध में मैंने उस दिन संपाति, संपाति का मतलब तिलस्मी पक्षी को सूर्य की ओर भेजा। किसको जानने के लिए? सत्य को जानने के लिए, ठीक है। यानी तिलस्मी पक्षी का सहारा लेकर कवि ने यहाँ पर मनुष्य को यथार्थता का बोध कराया है और उस यथार्थता समय, यथार्थ समय में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का सहारा लेकर मनुष्य को सत्य का रहस्य जानने का प्रयास करना चाहिए, ठीक है, अन्यथा सत्य के रहस्य को नहीं पहचाना जा सकता। सूर्य की ओर इस तरह से संपाति को भेजा, वह जाने किन आकाशों से टूटकर लौट आया, यानी उसके मन में फिर से निराशा लौट आई। संपाति पक्षी के मन में, अर्थात मनुष्य के मन में, मनुष्य जब सत्य के रहस्य को नहीं जान पाता है तो उसके मन में निराशा की भावना उत्पन्न हो ही जाती है। उसे विनेत्र देखकर, यानी उसे दुखी देखकर, उसकी आंखों में दुख को देखकर मैंने कहा सत्य आग्नेय है, अर्थात सत्य है वो अग्नि के समान नजर आता है, यानी सत्य अग्नि है। अग्नि जिस तरह से मनुष्य को तपाती है, जला देती है, उसी तरह से सत्य भी मनुष्य की परीक्षा लेता है, उसे जला देता है, ठीक है। <clears throat> उसे झुलस देखकर मैंने कहा, किसको देखकर? संपाति पक्षी को झुलसते हुए देखकर मैंने कहा सत्य तेजस है, अर्थात सत्य तेज है, उसके रहस्य को हर एक व्यक्ति नहीं जान सकता, इसलिए सत्य तेजस है। उसे लौट दे लौटे हुए देखकर मैंने कहा सत्य अप्राप्य है, अर्थात सत्य को प्राप्त नहीं किया जा सकता, आसानी से सत्य को कभी भी प्राप्त नहीं कर सकते, ठीक है। लोगों ने तपस्वी संपाति को नहीं मुझे ऋषि कहा, अर्थात उस संपाति पक्षी का जो कार्य है उस कार्य का सुपरिणाम लोगों ने मुझे दिया, अर्थात मुझे अत्यधिक महत्वता प्रदान की। इस दृष्टि से कवि ने सत्य के रहस्य को जानने का वर्णन किया है कि मनुष्य को सत्य का रहस्य किस तरह से जानने जानना चाहिए। अब अपनी अगली कविता लेके चलेंगे, एक बोध कविता, जिसमें कवि ने बताया है कि मनुष्य उस परंपराओं को त्याग करता नहीं और आधुनिकता से उसका संबंध होता नहीं है। ऐसी असमंजस्य की स्थिति होती है और ऐसी असमंजस्य की स्थिति में मनुष्य अपने संपूर्ण जीवन को नष्ट कर देता है, उसकी जीवन का कोई औचित्य नज़र आता ही नहीं है। उसी के ऊपर अब चर्चा करेंगे। एक बोध, बोध का मतलब जानकारी, एक नई जानकारी।
तो देखिए कवि क्या कहता है, अब मिहिर सिर आ गए, सूर्य सिर के ऊपर चला आ गया। मिहिर का मतलब सूर्य सिर के ऊपर आ गए, सूर्य पूर्ण रूप से उदित हो गए, ठीक है, यानी समय पूर्ण रूप से बदल गए। कहने का मतलब क्या है कि सूर्य यहाँ पर प्रतीकात्मक शब्द है और यहाँ पर प्रतीकात्मक शब्द के माध्यम से कवि कहता है कि सूर्य सिर के ऊपर आ गया है, अर्थात समय पूर्ण रूप से बदल गया है, पुरानी परंपराएं पूर्ण रूप से बदल गई हैं। तपने लगी है ये रेत, अर्थात सूर्य की अग्नि से ये रेत तपने लगी है। तो मनुष्य को क्या कह रहे हैं कि समय के परिवर्तन के अनुरूप, ठीक है, मनुष्य जो अपनी परंपराओं का त्याग करता है, उसी तरह से मनुष्य को आधुनिकता से अपना संपर्क बना बनाकर मनुष्य को अपनी जीवन लीला चलानी पड़ती है। तो सूर्य की भांति वह समय उसे तपाता है, अर्थात उसे कुछ शिक्षा प्रदान करता है। रह गए पीछे जिनकी कुंतलों की छा, कुंतल यहाँ पर बालों से है, कुंतल किसको कहा जाता है? बादलों को कहा जाता है। तो कुंतलों की जो छांव है, अर्थात जो पुरानी परंपराएं, वो पुरानी परंपराएं पीछे रह गई, अर्थात समय के अनुसार वो परंपराएं समाप्त हो गई। हुआ सूर्योदय हमारा, अर्थात नए समय का परिवर्तन हुआ, आधुनिकता नजर आने लगी, समय के अनुसार मनुष्य का मन परिवर्तित नजर आने लगा। बहुत कुछ छूटा हुआ, लेकिन मनुष्य उन झूठी परंपराओं का त्याग करता नहीं है और आधुनिकता से वो अपना संपर्क पूर्ण रूप से बनाता भी नहीं है। इस तरह से वो परंपराओं का त्याग वो करता नहीं है और वर्तमान समय से उसका सरोकार होता नहीं है। ऐसी असमंजस्य की स्थिति उत्पन्न होती है और ऐसी असमंजस्य की स्थिति में मनुष्य अपना जीवन नष्ट करता है। तो बहुत कुछ छूटा है और टूटा भी है, हम असंगी हैं, हमारा कोई साथी नहीं है। तो वर्तमान समय में मनुष्य ऐसा ही अनुभव करता है कि हमारा सब कुछ पीछे छूट गया है, अर्थात हमारा सब कुछ समाप्त हो गया है और हमारा सहायता प्रदान करने वाला इस संसार में कोई नहीं है। इसलिए मनुष्य ऐसी स्थिति में अपने आप को अकेला महसूस करता है।